नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि PhotoShot एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि PhotoShot एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाके सबसे पहले आपको PhotoShot एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है। आप प्ले स्टोर में जाके सर्च करेंगे PhotoShot Photo Editor, तो ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। इसे अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद अगर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यूज़, रेटेड वगैरह चेक करना चाहते हो तो यहाँ पर आके आप जो कर सकते हो। नीचे की साइड में यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको जो है इसके रिव्यूज़, रेटेड वगैरह सब कुछ आपको देखने को मिल जाएंगे। 4.3 इसको स्टार मिले हुए हैं, 21,000 इसके रिव्यूज़ है, रेटेड देख सकते हो 3 प्लस रेटेड है और 50 लाख प्लस इसकी जो डाउनलोडिंग है। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है एक PhotoEditor एप्लीकेशन है। इसके अंदर आपको जो अलग अलग फोटो एडिट करने का ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कार्टून इफेक्ट भी इसके अंदर आपको मिल जाए, मिल जाएगा। कोई भी आपको ऑब्जेक्ट अगर आप इस फोटो में से रिमूव करना है तो वो भी इसके अंदर आपको मिल जाएगा। बैकग्राउंड चेंज करना है तो वो भी ऑप्शन मिल जाएगा। कटआउट करना वो भी मिल जाएगा। कलर चेंज करना, थीम चेंज करनी है वो भी मिल जाएगा। फिल्टर लगाना है वो भी मिल जाएगा। टेक्स्ट एडिटर, बहुत सारे इसके अंदर ऑप्शन मिलेंगे आप जो है अपनी फ़ोटो को एडिट करने के लिए इसमें, ठीक है ना। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद फर्स्ट टाइम ये एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग लेगा। देख तो नीचे की साइड में लिखा हुआ देखने को मिलेगा लोडिंग ऐप। तो यहाँ पर एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग होगा और लोडिंग लेने के बाद ये एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, तो लैंग्वेज यहाँ पर हम इंग्लिश रहने देंगे। आपको जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है आप यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद कुछ इस तरह से ये एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी। तो अब गाइज यहाँ पर अगर आप इसका प्रीमियम प्लान देखना चाहते हो तो यहाँ से परचेज करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आपको नहीं करना तो ऊपर की साइड में क्रॉस पे क्लिक कर सकते हो। उसके बाद तो इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो कैसे फ़ोटो को एडिट करना वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखते तो यहाँ पर सबसे पहले जितने भी होम पेज में ऑप्शन मिलते हैं सभी ऑप्शन यहाँ पर आप जो देखते हो बहुत सारे आपको ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर परमिशन को अलाउ करेंगे, परमिशन अलाउ करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो हमें क्या करना होगा, अपनी गैलरी से हमें फ़ोटो सेलेक्ट करनी है। जिस भी फोटो को आप एडिट करना चाहते हो उस फोटो को यहाँ पर आप जो सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका फोल्डर्स भी आ जाएगा। इस फोल्डर में से अगर कोई आपको फ़ोटो लेनी है तो वो भी फ़ोटो यहाँ पर आप जो ले सकते हो। जो भी फ़ोटो यहाँ पर आप सेलेक्ट करना चाहते हो यहाँ पर जो है कर सकते हो। चलिए फॉर एग्जाम्पल के लिए हम ये वाली फ़ोटो सेलेक्ट करते हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारी फ़ोटो जो है सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर एक ऐड शो होगी जिसे यहाँ पर ऊपर की साइड से क्लोज करेंगे। तो देख सकते हो फोटो हमारी यहाँ पर जो है ऐड हो चुकी है, ठीक है ना। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर क्लोथ का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको यहाँ पर जो है क्लोथ इसका चेंज करना है, कपड़े इसके चेंज करना है तो वो भी यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है ना। इसके ऊपर क्लिक करके इसके कपड़ों का कलर वगैरह चेंज करना है, कपड़े चेंज करना है, सब कुछ यहाँ पर आप जो है कर पाएंगे। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। तो जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे डायरेक्टली यहाँ पर जो है इसका जो टी शर्ट है वो चेंज हो चुका है, आप देख सकते हो। इस तरह से जो भी कलर में आप टी शर्ट रखना चाहते हो इस तरह से आप जो है रख सकते हो।
तो गाइज़ मैं एक बात आपको बता देता हूँ, अगर आप इसका प्रीमियम प्लान नहीं लेंगे तो इसके अंदर ऐड जो आपको बहुत सारी देखनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखते हो मैंने ब्लैक कलर कर लिया, अब यहाँ पर हम पर्पल करते हैं। पर्पल के लिए इसका प्रीमियम प्लान लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखते हो जो ऑरेंज करना है तो ऑरेंज यहाँ पर फ्री में आप जो है कर पाएंगे, मतलब बहुत सारे इसके अंदर इसके अंदर जो फ्री में कलर आपको यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। तो जो भी आपको करना है यहाँ पर कर सकते हो। वाइट मैंने रखा है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको और भी ऑप्शन मिलेंगे। कस्टम अगर कलर करना है तो कस्टम कर सकते हो, उसकी डिटेल्स कर सकते हो। उसके बाद सैचुरेशन आपको कम ज़्यादा करना है तो वो भी यहाँ पर आप जो कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर इसका ब्राइटनेस बढ़ाना है तो वो भी इसका ब्राइटनेस भी बढ़ा सकते हो, ठीक है ना। अपने हिसाब से इस कलर को कस्टम यहाँ पर आप जो है कर पाएंगे। उसके बाद डायरेक्टली डाउनलोड करना है तो डाउनलोड भी कर सकते हो। और यहाँ पर टिक पे क्लिक करेंगे तो ये जो कलर है वो इस टी शर्ट के अंदर जो ऐड हो जाएगा। जो भी टी शर्ट के अंदर कलर सेलेक्ट करेंगे वो ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन है इनहांस वाला। तो इनहांस के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो को इनहांस कर सकते हो। उसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ब्यूटी के अलग अलग यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है ना। अगर आप इनहांस के ऊपर क्लिक करेंगे क्लिक क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो को ऑटोमेटिकली प्रोसेसिंग पे क्लिक करके यहाँ पर कंप्लीट तरीके से अपनी फ़ोटो को इनहांस कर सकते हो। देखते हो यहाँ पर हम जो है राइट लेफ्ट लेके जाएंगे तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर जो है आफ्टर इस तरह से हमारी फ़ोटो जो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर टिक पे क्लिक करेंगे तो फोटो हमारी काफ़ी ज़्यादा इन्हांस हो जाएगी। यहाँ पर जो है अलग तरीके से फ़ोटो यहाँ पर दिखने लगेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम ऐड को क्लोज करेंगे। उसके बाद थर्ड वाला ऑप्शन है फिल्टर। तो फिल्टर भी यहाँ पर जितने आपको यूज़ करने हैं यहाँ पर आप जो है कर पाएंगे, ठीक है ना। बहुत सारे इसके अंदर फिल्टर मिलेंगे आपको, वन बाय वन सभी फिल्टर को आपको यूज़ करना है तो यहाँ पर आप कर सकते हो। दोस्तों अलग अलग बहुत सारे फिल्टर आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए मैं फिल्टर भी आपको बता देता हूँ कि कितने फिल्टर इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं फ्री में, ठीक है ना। यहाँ पर ये जो सभी फिल्टर है फ्री में आपको यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। तो देख सकते हो ये वाला फिल्टर मैंने यूज़ किया और उसके बाद फिर से हम टिक पे क्लिक करेंगे। टिक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से ऐड आ चुकी है। गाइज इसके अंदर आपको ऐड बहुत सारी देखने को मिलेगी, जो कि गाइज बिल्कुल फ्री में एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो तो ऐड तो देखनी पड़ेगी। तो यहाँ पर देख सकते हो बैकड्रॉप का ऑप्शन मिलेगा, फोटो एडिट करनी है तो एडिट भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ऑब्जेक्ट को रिमूव करना है तो वो भी कर सकते हो। मतलब बहुत सारे इसके अंदर ऑप्शन मिलेगा। एडिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे फोटो एडिटिंग के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर आप लाइट चेंज कर सकते हो, कलर है, इफेक्ट है, डिटेल्स है, इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन आपको जो है देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। जो भी आपको यूज़ करना है वन बाय वन आप यूज़ कर सकते हो। चलिए मैं बिफोर आफ्टर वाला ऑप्शन बता रहा था, इसके ऊपर क्लिक करके ये देखो पहले ऐसी फोटो थी, अब ऐसी फोटो, ठीक है ना। बहुत सारा डिफरेंट आ चुका है फोटो में। नॉर्मली तरीके से मैंने एडिट किया, इसके अंदर और भी बहुत सारे एडिटिंग के ऑप्शन है। अगर आप सभी ऑप्शन को यूज़ करेंगे यहाँ पर आराम से फोटो को एडिट करेंगे तो बहुत सारे इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको बताया कि किस तरह से इसके अंदर आपको एडिट करनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ऊपर की साइड में फोटो सेव करने के लिए सेव पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक ऐड आएगी, उसके बाद हमारी जो फोटो रहेगी हमारी गैलरी के अंदर जो सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर गाइस एक तो ऐड आ चुकी है, ऐड को हम क्लोज करेंगे। ऐड को क्लोज करने के बाद एक तो यहाँ पर हमारी जो फोटो है हमारी गैलरी के अंदर जो है सेव हो चुकी है। देख तो यहाँ पर हमारी फोटो जो गैलरी के अंदर सेव हो चुकी है। इस तरह से इस एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारे ऑप्शन है। होम पेज पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर जो है आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। जो भी मैंने ऑप्शन आपको बताया इसके अलावा भी इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन है। होम पेज में आप देखेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। जो भी फोटो एडिट करनी है इसके अंदर आप ईजिली आप जो है कर पाएंगे।
तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि PhotoShot एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।